Dear student, we have to discuss about the culture enables sustainable development. हमने कल्चर की बात की। अब कल्चर के अंदर एक पैराडाइम जो है, एक पैरामीटर जो है वो डाइवर्सिटी है। आप इंटरनेशनल लेवल पे ले लें या नेशनल लेवल के ऊपर ले लें, कल्चर डाइवर्सिटी भी उसके अंदर एक रोल प्ले करती है। और वो डाइवर्सिटी कैसे है? मसलन अगर हम मैं एक किसी भी सिटी की बात करता हूँ, लाहौर, कराची या इस्लामाबाद, पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में मैं बात करना चाह रहा हूँ, वहाँ पे मुख्तलिफ कल्चर के लोग रह रहे हैं। सराइकी भी हैं, बलोची भी हैं, उसके बाद पंजाबी भी हैं, सिंधी भी हैं। अब देखें ये अलहदा अलहदा इनकी अलहदा एक आइडेंटिटी है, इनकी कल्चरल आइडेंटिटी है, इनके कल्चर पैराडाइम्स हैं। अब इन कल्चर पैराडाइम्स के अंदर जो है वहाँ पे कन्फ्लिक्ट भी आ सकते हैं। कन्फ्लिक्ट क्या है? एक यूँ समझ लें कि डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है, डिफरेंसेस है। हमारे पास खुशी, गमी, शादी, ब्याह, बच्चों की रसूमात, बच्चों के पैदा होने पर। अब उसकी मैं एक आपको एग्जांपल दे दूंगा। हमारे कुछ इलाके के लोग जो हैं वो शादी के मौका पर हवाई फायरिंग करते हैं। अब ये उनका एक कल्चर ट्रेडिशन है, उनकी एक कल्चर ट्रेडिशन है। अब देखें, ये फ़र्ज़ करें ये कल्चर ए है, कल्चर बी है, वो बड़ी सादगी से, खामोशी से मस्जिद में जाते हैं, निकाह पढ़ाते हैं, खामोशी से रुखसत कर देते हैं। अब देखें कल्चर ए और बी जो है वो दोनों 180 डिग्री पर उनके दरमियान डिफरेंस पाया जाता है। अब ये डिफरेंस जो है नॉर्मली ये डिफरेंस के ऊपर डिफरेंसेस नहीं होना चाहिए, मगर ये डिफरेंस जो है ये डिफरेंसेस का बायस बनता है और ये कन्फ्लिक्ट क्रिएट कर देता है। अब देखें जब इंटर कल्चर की बात करेंगे या मल्टी कल्चर की बात करेंगे तो अब ये इनको कन्फ्लिक्ट को हमने प्रिवेंट करना है, उसके बाद हमने प्रोटेक्ट करना है, हमने मार्जिनलाइज्ड ग्रुप के अंदर उसको प्रोटेक्ट करना है।
विद इन द नेशन और अमंग द नेशन, यानी अपनी नेशन के अंदर भी और दूसरी नेशंस के अंदर भी हमने इसको प्रिवेंट करना है। उसके लिए क्या ज़रूरी है कि हमारे अंदर जो हमने बात की थी, जो मैंने आपको पहले समझाने की कोशिश की थी और वो समझाने की ये कोशिश की थी कि बुनियादी तौर पर वो एक डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है और कुछ नहीं है। अब इसको हमें अंडरस्टैंड करने के बाद हमें एक्सेप्ट करने की ज़रूरत है, और वो एक्सेप्ट क्या करने की ज़रूरत है, हमें ये एक्सेप्ट करने की ज़रूरत है कि जनाब ये इनका कल्चर है, जो मैंने आपको एग्जांपल दी कि यार इनके कल्चर के अंदर शादी ब्याह के ऊपर फायरिंग करते हैं, तो आज इनके यहाँ शादी है तो मुझे पेशेंस के साथ उसे एक्सेप्ट करना चाहिए। उधर उनका कल्चर ये है कि जी मस्जिद में बैठे हैं, निकाह की है और रुखसती कर दी है, किसी को बुलाया ही नहीं है। अब फ़र्ज़ करें कि जो है ना दो मुख्तलिफ कल्चर के लोग रहते हैं, वो कहते हैं यार अजीब लोग हैं, शादी कर रहे हैं, खुशी का मौका है, हमें दावत भी नहीं दी इन्होंने। वो कह रहे हैं ये देखें जी ये क्या खुशी का मौका है, ये हवाई फायरिंग कर रहे हैं। अब यहाँ पे आके जो है ना जो कन्फ्लिक्ट है, इस कन्फ्लिक्ट को जो है ना हमने मिनिमाइज़ करना होता है। और वो कन्फ्लिक्ट कब मिनिमाइज़ होगा? जब हमारे अंदर एक्सेप्टेबिलिटी बढ़ेगी। जब हमारे अंदर एक्सेप्टेबिलिटी बढ़ेगी और हमें ये अंडरस्टैंड करने की कोशिश हो जाएगी कि यार इससे जो है ना ये अपने अपने कल्चर पैरामीटर में ये ठीक है। ये एक छोटा सा एक अंडरस्टैंड करने के लिए जो है ना एक डेवलपमेंटल मॉडल है कि कल्चर कंट्रीब्यूट कैसे करता है। अब देखिए कल्चर और डेवलपमेंट, आमतौर पे जो कल्चर डिटर्मिनेंट्स हैं वो फिक्स होते हैं, कम चेंज होते हैं। अच्छा, डेवलपमेंट जो है वो एक चेंज का प्रोसेस है। अब जब कल्चर पैराडाइम्स के अंदर जो समझ लें कल्चर एक ही कुछ डिटर्मिनेंट्स हैं, डेवलपमेंट के अंदर अगर उनके अंदर डेवलपमेंटल प्रोसेस आ जाए और वक्त और नीड के मुताबिक उसके अंदर वो चेंज ले आए और उसको बेहतर कर लें और उस सोसाइटी के मुताबिक उसको बना लें, इसका मतलब है कल्चर कल्चरल डिटर्मिनेंट्स जो हैं उनके अंदर डेवलपमेंटल प्रोसेस जो हुआ, डेवलपमेंटल प्रोसेस क्या हुआ कि उसके अंदर जो है वक्त के लिहाज से जो उसके अंदर चेंज आई उसका रिजल्ट क्या आया? रिजल्ट इन ये हुआ कि हम इकोनॉमिक बेनिफिट भी हमें मिल गया, उसके बाद प्रमोट क्या हुआ, हमारी सस्टेनेबिलिटी प्रमोट हो और हम किस काबिल हो गए, हम मोर इफेक्टिव डेवलपमेंट इंटरवेंशन के काबिल हो गए।
देखें, जब कल्चर्स के दरमियान हारमोनी पैदा हो गई तो इसका मतलब है कि दोनों कल्चर, हम दो कल्चर्स की बात कर रहे थे, दोनों कल्चर के अंदर कल्चर ए और कल्चर बी के अंदर जब डेवलपमेंटल आया तो वो एक हार्मोनाइज हो गए। हार्मोनाइज के क्या हो गया कि हम जो इंटरवेंशन दे रहे हैं तो उस इंटरवेंशन से वो कल्चर इफेक्ट जो है वो उसके ऊपर पूरा हो रहा है और उससे बेहतरी आ रही है।